Dear student, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग Class 10th Math की Exercise 1.2 को सॉल्व करेंगे। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंड के रूप में व्यक्त कीजिए। तो इस क्वेश्चन को देखते हैं, क्या है, 140 है, इसके गुणनखंड करने हैं यानी फ्रैक्शन करने हैं, ठीक है। मतलब आप ये समझ सकते हैं कि इसका लासा निकाल, इसके लासा जैसे निकालते हैं वैसे ही उसी टाइप से करना है। जैसे 140 का आधा करेंगे कितना हो जाएगा 70, 70 का आधा करेंगे कितना हो जाएगा 35। अच्छा 35 का आधा होगा नहीं, ठीक है, तो 35 को 5 से करेंगे तो आ जाएगा 7, और 7 को 7 से 1। इसके जो फ्रैक्शन है वो हम लिख देंगे 140 बराबर दो गुणे दो, दो गुणे दो गुणे पाँच गुणे सात, ठीक है। इसे आप ऐसे भी लिख सकते हैं, दो की घात दो गुणे पाँच गुणे सात। ये भी आंसर है, ये भी आंसर, जो आपको सही लगे आप वो लिख सकते हैं, आंसर दोनों सही हैं। उसके बाद देख लीजिए अगला है एक सौ छप्पन, वन फाइव सिक्स। अब एक सौ छप्पन को भी आप दो से कीजिए, इसके आधे करेंगे अठहत्तर, ठीक है, अठहत्तर के आधे करेंगे उनतालीस, उनतालीस के आधे होंगे नहीं, इसे आप तीन से काटेंगे तो तेरह, तेरह तीन उनतालीस, और तेरह को तेरह से एक आ जाएगा। इसके भी गुणनखंड हम ऐसे लिख देंगे एक सौ छप्पन बराबर दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तेरह। इसे आप ऐसे भी लिख सकते हैं एक सौ छप्पन बराबर दो की घात दो, ऐसे लिख दीजिए, दो की घात दो गुणे तीन गुणे तेरह, ठीक है, ये आपका आंसर हो गया। उसके बाद है बेटा भैया अड़तीस पच्चीस, ठीक है। अब देखिए इसके अंत में पाँच है, ये दो से तो जाएगा नहीं, ये तो क्लियर है, ठीक है। इसे आप तीन से काट के देखिए, जब इसे तीन से काटेंगे तो तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, पचहत्तर, तीन, तीन सत्ते इक्कीस और तीन पना पंद्रह, कट गया तीन से। फिर इसे बेटा तीन से काटेंगे, तीन चौके चार तीन बारह और पच्चीस तीन पचहत्तर, ठीक है। अब इसे पाँच से काटना पड़ेगा, तो आठ पंजे चालीस और पचम पच्चीस, ठीक है, पिचासी, पिचासी किससे जाएगा, इसे ये भी पाँच से चला जाएगा, पाँच एकम पाँच पाँच सत्ते पैंतीस, सत्रह सत्रह ही जाएगा, एक आ जाएगा। अब इसका लिख दीजिए अड़तीस पच्चीस बराबर तीन गुणे तीन गुणे पाँच गुणे पाँच गुणे सत्रह। इसे आप ऐसे लिख सकते हैं अड़तीस पच्चीस, तीन की घात दो, पाँच की घात दो गुणे सत्रह। ये भी आपका आंसर है। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका पाँच हज़ार पाँच। इसे कर देखते हैं। इसे बेटा पाँच से काटेंगे तो आ जाएगा आपका एक जीरो जीरो एक, ठीक है। अब ये सात से जाएगा, सात एकम सात बचा तीन, तीस सात चौके अट्ठाईस, चौके अट्ठाईस और ये तीन इक्कीस कट गया। उसके बाद बेटा एक सौ तैंतालीस, ये ग्यारह से जाएगा, ग्यारह एकम ग्यारह, ठीक है, ग्यारह एकम ग्यारह बचा तैंतीस और ग्यारह तिया तैंतीस, तेरह तेरह से जाएगा, एक आ जाएगा। इसके फ्रैक्शन पाँच जीरो जीरो पाँच बराबर पाँच गुणे सात गुणे ग्यारह गुणे तेरह, या फिर मैं इधर साइड में लिख देता हूँ इसके फ्रैक्शन, पाँच गुणे पाँच के फ्रैक्शन हुए आपके पाँच गुणे सात गुणे ग्यारह गुणे तेरह, ठीक है, ये इसके फ्रैक्शन हो गए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका चौहत्तर उनतीस, इसके बेटा हम लोग फ्रैक्शन निकाल सकते हैं। चौहत्तर उनतीस, देखो बेटा लास्ट में नौ आया, ठीक है, ना तो ये तीन से नहीं जाएगा ना सात से जाएगा, ये जाएगा सत्रह से जाएगा, ये सत्रह से ट्राई करके देख लेते हैं, सत्रह से, ठीक है, तो सत्रह एकम सत्रह, सत्रह चौंतीस, तो सत्रह चौके तीन बचा चार तीन, ये सात, ठीक है। अब ये उन्नीस से जाएगा, जब इसे उन्नीस से काटेंगे उन्नीस, उन्नीस दूनी अड़तीस बचा उन्नीस, ठीक है, तेईस बेटा तेईस से ही जाएगा एक, तो इसके बेटा फ्रैक्शन क्या आ जाएंगे चौहत्तर उनतीस बराबर क्या हो रहा है? इसका गुणनखंड आ जाएँगे सत्रह गुणे उन्नीस गुणे तेईस, ठीक है। नेक्स्ट पेज पे आते हैं। अच्छा, इसमें क्या करना है, पूर्णांकों के निम्नलिखित युग्मों के एच सी एफ और एल सी एम ज्ञात कीजिए तथा इनकी जांच कीजिए। दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एच सी एफ गुणे एल सी एम। तो निकाल लेते हैं बेटा। सबसे पहले हम छब्बीस का निकालते हैं। छब्बीस का आधा किएंगे तेरह और तेरह तेरह से कटेगा, ठीक है। उसके बाद इक्यानवे, इक्यानवे के बेटा इक्यानवे में हमारा इक्यानवे हमारा सात से जाएगा, सात एकम सात बच्चा सात एकम सात बचा इक्कीस, सात तिया इक्कीस, ठीक है। तेरह तेरह ही से जाएगा एक। तो बेटा इसके देखो छब्बीस के फ्रैक्शन क्या है मेरे पास, दो गुणे तेरह, और इक्यानवे के फ्रैक्शन क्या है मेरे पास, सात गुणे तेरह, ठीक है। इसे देखो बेटा हमसे क्या पूछ रहा है, पहले एच सी एफ बता दो, एच सी एफ, ठीक है। एच सी एफ में जो उभयनिष्ठ हो, जो कॉमन हो, जो ऊपर हो वो नीचे हो, वही हम लेते हैं। इसका इसमें क्या मिल रहा है, सिर्फ तेरह ही मिल रहा है, तो इसका एच सी एफ कितना हो गया, तेरह। अच्छा, एल सी एम में क्या होता है बेटा, एल सी एम में क्या होता है, जो है बचा है वो भी ले लें। जैसे तेरह हम ले चुके हैं, तेरह ये दो बचा है, दो को ले लिया, ये सात बचा है, इस सात को ले लिया। इन तीनों का गुणनखंड करेंगे तो आएगा हमारा एक सौ बयासी, ठीक है। अच्छा, आधा आधा सवाल हमारा हो गया है। उसने क्या बोला, पूर्णांकों के निम्नलिखित युग्मों के एच सी एफ और एल सी एम यानी मासा और लासा, इसे बोलते हैं मासा, एच सी एफ को बोलते हैं मासा और एल सी एम को बोलते हैं लासा। मासा लासा मासा तो ज्ञात कर लिए हैं। उसने बोला है तथा इनकी जांच कीजिए, अभी हमें जांच करनी है। दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एच सी एफ गुणे एल सी एम। क्या करनी है अब हमें, जांच करनी है, तो जांच हम कर लेते हैं, ठीक है। देखो बेटा, इसका फर्स्ट नंबर गुणे सेकंड नंबर इक्वल बराबर एलसीएम गुणे एचसीएफ। चाहे आप एचसीएफ गुणे एलसीएम लिख दें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा, पहला नंबर क्या है हमारा, फर्स्ट नंबर क्या है हमारा छब्बीस, और दूसरा नंबर क्या है इक्यानवे, यानी छब्बीस गुणे इक्यानवे बराबर एलसीएम क्या है बेटा मेरा एक सौ बयासी, और एचसीएफ क्या है बेटा तेरह।
बेटा जब छब्बीस गुणे इक्यानवे करेंगे, जब छब्बीस गुणे इक्यानवे करेंगे तो हमारा आएगा तेईस छाछठ। क्या आएगा? तेईस छाछठ बराबर। इसका गुणा करेंगे तब भी हमारा आ जाएगा तेईस छाछठ। ठीक है, ये सॉल्व हो गया। अच्छा अगला क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहले हम लोग 510 के निकालते हैं, फिर किसकी निकालेंगे? फिर निकालेंगे हम लोग बानवे के। ठीक है, तो 510 के पहले निकालो बेटा, 510 के आधे करेंगे कितना आ जाएगा? 255। ठीक है, 255, 255 के आधे होंगे नहीं, इसे तीन से कर दीजिए। ठीक है, तीन, तीन से करेंगे तीन, तीन सत्ते इक्कीस, तीन अट्ठे चौबीस। ठीक है, बचा एक, तीन पना पंद्रह। ठीक है, पिचासी, पिचासी को पाँच से काटेंगे, पाँच, पाँच एकम पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस, सत्तर सत्तर से जाएगा, इधर एक आ जाएगा। बानवे को काट दीजिए, बानवे के आधे छियालीस, छियालीस के आधे तेईस, और तेईस तेईस से ही जाएगा। गुणनखंड लिख दीजिए, पाँच सौ दस बराबर पाँच सौ दस की क्या है, दो गुणे तीन गुणे पाँच गुणे सत्रह। हमारे बानवे के क्या आए हैं बेटा, दो गुणे दो गुणे तेईस। ठीक है, पहले एच सी एफ निकाल दीजिए इसका। बेटा एच सी एफ में मैंने बोला जो ऊपर हो वो नीचे, यानी उभयनिष्ठ कॉमन, इसमें सिर्फ दो ही तो हमारा कॉमन है, तो इसका एच सी एफ क्या आ गया, दो। अच्छा एल सी एम की बात करें, जब जब हम लोग एल सी एम की बात करेंगे तो ये जो दो है इसे तो लिखेंगे ही, जो बचा है वो भी लेंगे। जैसे तीन बचा है, पाँच बचा है, सत्रह बचा है, लीजिए ले लीजिए, पाँच गुणे सत्रह, दो बचा है, तेईस बचा है, दो और तेईस। बेटा इनका इन तीनों गुणनखंड करेंगे क्या आएगा, इसका बेटा गुणनखंड करेंगे आएगा हमारा तेईस चार सौ साठ, तेईस चार सौ साठ। ठीक है, अब हमें क्या करना है, जांच करनी है। क्या करना है, जांच करनी है। तो जांच कर लेते हैं हम लोग। जांच में बेटा देखो फर्स्ट नंबर गुणे second number equal H C F गुणे एल सी एम। ठीक है, फर्स्ट नंबर क्या है मेरा, पाँच सौ दस और दूसरा नंबर क्या है? बानवे। तो देखो बेटा, पाँच सौ दस गुणे बानवे बराबर एच सी एफ़ क्या निकला बेटा मेरा? दो। एल सी एम क्या है बेटा मेरा? तेईस चार सौ साठ। पाँच सौ दस और बानवे गुणा करेंगे तो आएगा बेटा मेरा छियालीस नौ सौ बीस। छियालीस नौ सौ बीस। आप लोग गुणा घर पर कीजिए, ठीक है। और इसका भी जब गुणा करेंगे तो आ जाएगा छियालीस नौ सौ बीस। ये आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये है बेटा तीन सौ छत्तीस और चौवन। क्या है मेरे पास? तीन सौ छत्तीस और चौवन। इस क्वेश्चन को आप लोग खुद हल कीजिएगा। अगर आपसे हल ना हो तो मैं इसकी एक शॉर्ट वीडियो आपके आपके लिए डाल दूंगा, ठीक है। अगर ये आपसे हल ना हो तो इसकी शॉर्ट वीडियो मैं आपके लिए डाल दूंगा। पहली बात मुझे उम्मीद है आप लोग सभी हल कर लेंगे इसे। जी, अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन क्या है? अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा निम्नलिखित पूर्णांकों के एच सी एफ और एल सी एम ज्ञात करने। मतलब सिर्फ हमें अभी तक हमें जांच कर रहे थे, हमें जांच नहीं करनी। इन तीनों संख्याओं के हमें क्या करना ज्ञात करने हैं? एल सी एम और एच सी एफ। तो बेटा ज्ञात कर लेते हैं। बारह क्या हमें ज्ञात करना है? पंद्रह का ज्ञात करना है और इक्कीस का ज्ञात करना है। बारह, बारह को दो से काटेंगे बेटा छः बार, छः को बेटा दो से काटेंगे तीन बार, तीन को एक, ठीक है। पंद्रह, पंद्रह को बेटा तीन से काटेंगे पाँच और पाँच को पाँच से एक, इक्कीस को तीन से काटेंगे, ठीक है, सात, सात को सात से काटेंगे एक। तो बेटा हमारे पास बारह का गुणनखंड क्या आया? पहले बारह गुणनखंड आया मेरे पास दो गुणे दो गुणे तीन, ठीक है। पंद्रह का गुणनखंड क्या आया बेटा मेरे पास? तीन गुणे पाँच, ठीक है। अच्छा, मेरे पास इक्कीस का गुणनखंड क्या आया? तीन गुणे सात, ठीक है। अब देखो बेटा, मैंने कहा जो उभयनिष्ठ हो, जो तीन, हम देखो आप ये देख रहे होंगे, ये तीन का उभयनिष्ठ बन रहा है, तीन का उभयनिष्ठ बना एच सी एफ बराबर क्या आ जाएगा बेटा? तीन। अब एल सी एम देख लेते हैं बेटा हम। एल सी एम में बेटा देखो तीन तो हम लेंगे, तीन तो हम लेंगे ही, तो तीन हमने ले लिया। बाकी बचा हुआ जैसे ये दो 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 गुणे दो, ठीक है, बचा पाँच, ये पाँच बचा है तो ये पाँच ले लिया, ये सात बचा है, इस सात को भी ले लिया मैंने। तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, बारह पंजे साठ, और साठ सात छः बयालीस, इसका आंसर आएगा चार सौ बीस। ये आपका एलसीएम हो गया, ठीक है।
अच्छा बेटा, अब अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये तो बेटा बहुत ही सरल है, सत्रह तेईस उनतीस, ठीक है बेटा। सत्रह को सत्ताईस काटोगे एक आएगा, तेईस को तेईस से ही, तेईस को तेईस से काटोगे एक आएगा, उनतीस को उनतीस से काटोगे, क्योंकि बेटा ये खुद से कटने वाली संख्या हैं, ठीक है। तो बेटा देखो इसे हम ऐसे लिख सकते हैं, सत्रह गुणे एक मान लिया, जैसे ये वाला एक, तेईस को लिख सकते हैं हम तेईस गुणे एक, ठीक है। उनतीस को हम लिख सकते हैं उन उनतीस को हम क्या लिख सकते हैं, उनतीस गुणे एक, ठीक है। हमें क्या चाहिए बेटा, एच सी एफ निकालना है। क्या निकालना है, एच सी एफ। तो बेटा इसका एच सी एफ क्या निकलेगा, एक ही तो निकलेगा ये, तो एच सी एफ बराबर एक। अब क्या निकालना है हमें, L C M. L C M, L C M बेटा एक तो रहेगा ही, और बाकी ये बचा क्या बचा है, सत्रह तेईस और उनतीस। इन तीनों का गुणनखंड बेटा क्या आएगा, इन तीनों गुणनखंड आएगा ग्यारह तीन सौ उनतालीस आंसर, ठीक है बेटा। अब देख लो बेटा, आठ नौ और पच्चीस निकाल लो बेटा। आठ का दो से काटेंगे दो, सॉरी चार, फिर दो से काटेंगे दो, फिर दो से काटेंगे एक, तीन को बेटा नौ को बेटा तीन से काटेंगे तीन, ठीक है, तीन से काटेंगे एक, ठीक है। पच्चीस को बेटा पाँच से काटा पाँच बार और पाँच, ठीक है। अच्छा बेटा अब देखो इसके हम लिख लेते हैं, क्या करेंगे हम इसके गुणनखंड लिख लेते हैं। जैसे आठ के गुणनखंड हमने लिखे दो गुणे दो गुणे दो, ठीक है। फिर उसके बाद हमने नौ के लिखे, नौ के लिखे बेटा क्या आया मेरे पास, तीन गुणे तीन। पच्चीस के लिखा हमने, क्या है हमारे पास, पाँच गुणे पाँच। कुछ बेटा मिल तो रहा नहीं है एस सी एफ, ठीक है। तो हम सपोज कर लेते हैं एक एक गुण एक, यानी यह वाला एक। तो बेटा इसमें एच सी एफ क्या निकलेगा मेरा, एक ही तो निकलेगा, एच सी एफ बराबर एक। अच्छा ये तो बात हुई एच सी एफ की। अब बात कर लेते हैं हम लोग एल सी एम की। एल सी एम बेटा क्या लेंगे हम, एक तो है ही मेरे पास, गुणे जो बचा हुआ वो, जैसे ये दो ये दो ये दो, दो गुणे दो गुणे दो, ये तीन ये तीन, तीन गुणे तीन, ये पाँच ये पाँच, पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच, दो दूना चार, चार दूना आठ, तीन तिरका नौ, पच्चीस। ठीक है, तो इसका बेटा अगर आप तीनों मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, तीनों का अगर मल्टीप्लाई आप करेंगे कितना आएगा, करके देख लेते हैं। दो, दो दूना चार, चार दूनी आठ, तीन तिरका नौ, बहत्तर, बहत्तर गुणे पच्चीस, अठारह सौ। ये क्या हुआ आपका आंसर हो गया, ये क्या हुआ आपका आंसर हो गया। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एच सी एफ तीन सौ छः छः सौ सत्तावन बराबर नौ दिया है। एल सी एम तीन सौ छः छः सौ सत्तावन ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करना है, ज्ञात कीजिए, एलसीएम ज्ञात करना है। ठीक है, तो देखो बेटा, जैसे अभी हमने आपको सूत्र लिखाया था एलसीएम गुणे एच सी एफ बराबर फर्स्ट नंबर, ठीक है, गुणे सेकंड नंबर, सेकंड नंबर। ठीक है, एच सी एफ हमें दिया गया है, एलसीएम, एच सी एफ हमें कितना दिया गया है, नौ दिया गया है। नंबर क्या दिया गया है, देखो तीन सौ छः छः सौ सत्तावन, यानी तीन सौ छः दिया गया है और छः सौ सत्तावन दिया गया है। इस नौ को इनके बटे में भेज दो, तो एलसीएम तीन सौ छः गुणे छः सौ सत्तावन बटे नौ, क्या नौ से कोई संख्या कटेगी? नौ से कोई संख्या कटेगी? तीन सौ छः कट जाएगी। नौ से काटेंगे इसे, नौ, नौ तीन सत्ताईस, ठीक है, बचा तीन छः, हाँ ठीक है, छत्तीस चौंतीस छत्तीस सही है, चौंतीस। तो एलसीएम बराबर आपका आ जाएगा चौंतीस गुणे छः सौ सत्तावन, यानी आंसर बेटा मेरे पास क्या आएगा इसका, बाईस तीन सौ अड़तीस। ठीक है, जाँच कीजिए कि क्या किसी प्राकृतिक संख्या के लिए छः अंक पर ज़ीरो छः अंक पर ज़ीरो समाप्त हो सकता है। तो बेटा इसके लिए थोड़ा हमें स्टेटमेंट लिखना पड़ेगा, जैसे जो संख्या ज़ीरो पर समाप्त होती है उस, उसके अभाज्य उसके अभाज्य गुणनखंड। गुणनखंड दो गुणे पाँच के रूप में होते हैं। तो बेटा एक काम करते हैं, हम छः का फ्रैक्शन करके देख लेते हैं। अगर छः के फ्रैक्शन यानी छः के गुणनखंड हमारे दो गुणे पाँच के रूप में आए तो तो ये हमारा समाप्त हो जाएगा ज़ीरो पे, अन्यथा ये समाप्त नहीं होगी। तो जैसे जैसे कि हमने छः के फ्रैक्शन किए, दो से काटा तीन आया, तीन से काटा एक, इसमें पाँच तो कहीं आया नहीं, दो दो आया सिर्फ। तो क्या करेंगे, लिख देंगे यहाँ अतः अतः छः किसी मान छः अतः यह ज़ीरो पर समाप्त नहीं होगी, ज़ीरो अतः यह ज़ीरो पर समाप्त नहीं होगी। आंसर, ठीक है। अच्छा बेटा अगले क्वेश्चन देख लो। व्याख्या कीजिए कि सात गुणे ग्यारह गुणे तेरह प्लस तेरह और सात गुणे छः गुणे पाँच गुणे चार गुणे तीन गुणे एक गुणे एक प्लस पाँच भाज्य संख्या भाज्य संख्याएँ क्या हैं?
भाज्य संख्याएँ क्यों हैं, ये है हुआ बेटा, भाज्य संख्याएँ क्यों हैं। तो जैसे बेटा हम सबसे पहले हम लोग ले लेते हैं सात गुणे ग्यारह गुणे तेरह गुणे तेरह, सॉरी प्लस तेरह होगी, सात गुणे ग्यारह गुणे तेरह गुणे प्लस तेरह प्लस तेरह। अब एक काम करते हैं बेटा, इसमें से हम तेरह कॉमन ले लेते हैं, तेरह को हम कॉमन ले लेते हैं। जब तेरह कॉमन लेंगे बेटा अंदर क्या बचेगा, सात गुणे ग्यारह गुणे एक प्लस एक, ठीक है ठीक है। तो बेटा इसका गुणा कर लो अंदर, ये अंदर क्या बचेगा, सतहत्तर प्लस एक, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका तेरह गुणे अठहत्तर, सतहत्तर एक अठहत्तर, ठीक है। अच्छा अठहत्तर के बेटा गुणनखंड हो सकते हैं, करके देख लो जरा, अठहत्तर के गुणनखंड हो सकते हैं, देखो जरा अठहत्तर के गुणनखंड क्या हो सकते हैं, दो गुणे तीन गुणे तेरह, दो तीन छः और तेरह, तेरह छः अठहत्तर। तो इसका स्टेटमेंट क्या बनेगा बेटा, इसका स्टेटमेंट बनेगा यह भाज्य संख्या है क्योंकि इसके एक के अलावा अन्य गुणनखंड भी हैं। देखो बेटा इसके और भी गुणनखंड हो सकते हैं अभी, तो आप लिख दोगे यह भाज्य संख्या है क्योंकि इसके एक एक के अलावा अन्य गुणनखंड हैं, अन्य गुणनखंड हैं, ठीक है। अच्छा दूसरे वाले पॉइंट को देख लेते हैं। दूसरा वाला पॉइंट क्या है मेरा, सात गुणे छः गुणे पाँच गुणे चार गुणे तीन गुणे दो गुणे एक प्लस का पाँच, यही है। तुम क्या करते हैं बेटा, हम इसके इसमें से बेटा क्या कॉमन लें, तो बेटा इसमें देखो कॉमन पाँच आएगा क्योंकि ये भी पाँच है इधर भी पाँच है, तो पाँच कॉमन ले लेते हैं। जब बेटा पाँच कॉमन ले लेंगे तो अंदर क्या बचेगा बेटा, सात गुणे छः गुणे एक गुणे चार गुणे तीन गुणे दो गुणे एक प्लस का प्लस का एक। ठीक है, अब बेटा क्या करेंगे, इन सबका गुणा कर लेंगे, इन सबका गुणा कर लेंगे। तो हो जाएगा आपका पाँच, अंदर हो जाएगा आपका एक, एक हज़ार आठ प्लस का एक, ये वाला एक, ठीक है। तो ये हो जाएगा पाँच गुणे एक जीरो नौ। अच्छा, इसके भी और गुणनखंड निकले आएंगे, तो इसमें बेटा यही सेम, यही सेम, ये पूरा, ये पूरा सेम स्टेटमेंट यहाँ भी वर्क करेगा, ठीक है। ये स्टेटमेंट आप लिख दीजिएगा, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, इसके बाद अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये लिखा है बेटा, किसी खेल के मैदान के चारों ओर एक एक वृत्ताकार पथ है। इस मैदान का एक चक्कर लगाने में सोनिया को 18 मिनट लगते हैं, जबकि इसी मैदान का एक चक्कर लगाने में रवि को 12 मिनट लगते हैं। मान लीजिए वे दोनों एक ही स्थान और एक ही समय पर चलना प्रारंभ करके एक ही दिशा में चलते हैं, कितने समय बाद वे पूरा प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे? मतलब दोनों का पूछा है, एक का नहीं पूछा है, दोनों का पूछा है। तो इसका हम क्या, इसका इस सवाल को हल करने के लिए हम क्या करेंगे? इस सवाल को हल करने के लिए हम अठारह और बारह का लासा निकाल देंगे। अठारह बारह इकट्ठा निकाल देंगे। दो से काटेंगे नौ छः, दो से काटेंगे नौ तीन, तीन से काटेंगे तीन एक, तीन से काटेंगे एक एक, दो दूना चार, चार तिया बारह, बारह तिया छत्तीस, यानी दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन, दो दूना चार, चार तिया बारह, बारह तिया छत्तीस, यानी ते छत्तीस मिनट, यानी कितने मिनट लगेंगे? छत्तीस मिनट, ठीक है। I hope आप लोग को समझ में आया होगा। अगर जो कोई सवाल आपको समझ में नहीं आया तो आप लोग comment section पे बता दीजिएगा, मैं आपको उसकी एक शॉर्ट video प्रोवाइड कर दूंगा। और मेरा अंदाज़ा है अगर आप मेरी video को एक बार नहीं दो बार देखेंगे तो तीसरी बार आपको video देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप लोग खुद सभी सवाल खुद आराम से सॉल्व कर लेंगे। मिलते हैं फिर अगली video में, तब तक के लिए बाय।